नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका मित्र, आपका सखा, आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति साल का आखिरी सूर्य ग्रहण क्या करेगा वृष राशि का हाल, सिर्फ astro tak पर। जी हां, तो चलिए अब बात करते हैं साल का आखिरी सूर्य ग्रहण। इस साल में तीन सूर्य ग्रहण साल दो हज़ार उन्नीस में, तीन में से दो तो भारत में दिखाई ही नहीं दिए, रात में पड़ गए थे। दिखाई देने जा रहा है छब्बीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस का सूर्य ग्रहण, बहुत बड़ा मौका होगा। और मैं आपको बता दूं वृष राशि वालों, कोई भी राशि इससे अछूती नहीं है, आप एकमात्र विरले नहीं है, सभी चपेटे में हैं, क्योंकि षडग्रही महायोग पहली बार बनने जा रहा है। छह ग्रह एक ही राशि में विद्यमान होंगे, छह के छह ग्रह। कौन से हैं ये छह ग्रह और ये ग्रहण कहां लगने जा रहा है? आपके भाव नंबर आठ में लगने जा रहा है। और वृष राशि वालों, केतु, शनि, बुध, सूर्य, चंद्रमा और बृहस्पति, ये छह के छह प्लैनेट आपके आठवें भाव में होंगे। षडग्रही महायोग या ऐसे महादोष भी कह सकते हैं। अब इससे भाव प्रभावित होगा सबसे ज्यादा आपका आठवां, आयु का भाव, एक्सीडेंट्स का भाव, और दूसरा भाव धन का भाव, सुख का भाव, कलत्र का भाव। ग्रहण कब पड़ने जा रहा है, उसका क्या समय है, आप पर उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे। आइए जानते हैं इस बारे में। वृष राशि वालों मित्रों, छब्बीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस के दिन साल का आखिरी सूर्य ग्रहण आपके आठवें भाव में लगने जा रहा है, धनु राशि और मूल नक्षत्र में। सूर्य ग्रहण मूलतः एक एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट है, खगोलीय घटना है। और आपको सरल शब्दों में कहूं कि जब कभी सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा महाराज आ जाते हैं तो सूर्य ग्रहण लग जाता है। लेकिन ये जो सूर्य ग्रहण है ये खंडग्रास सूर्य ग्रहण है। चंद्रमा पूरी तरीके से सूर्य को नहीं ढक रहा है, खंडग्रास है। ये ग्रहण इंडोनेशिया के पेंडांग आइलैंड के साउथ में, दक्षिण में लगने जा रहा है। और ये सूर्य ग्रहण होगा वलयाकार, इसके अंदर वलय रिंग दिखाई देगी।
इस घटना से बहुत सारी चीजें प्रभावित होने जा रही हैं। भारतीय समय अनुसार वृष राशि वालों, Surya Grahan आपके आठवें भाव में धनु राशि मूल नक्षत्र में सुबह आठ बजकर सत्रह मिनट पर लगेगा और दस बजकर सत्तावन मिनट तक छब्बीस तारीख के दिन रहेगा। खंडग्रास की अवधि जो है वो होगी दो घंटे चालीस मिनट। Surya Grahan का सूतक लगने से बारह घंटे पहले यानी कि पिछले दिन पच्चीस दिसंबर को शाम को पांच बजकर बत्तीस मिनट पर सूतक लग जाएगा, जो ग्रहण समाप्ति के साथ ही दस बजकर सत्तावन मिनट छब्बीस दिसंबर के दिन ही इसका मोक्ष होगा। धार्मिक दृष्टि से सूतक को किसी भी शुभ काम के लिए अशुभ माना जाता है। इस दौरान शुभ काम नहीं किए जाते। साल का अंतिम Surya Grahan संपूर्ण भारत के साथ ही नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, मालदीव, बांग्लादेश, भूटान, चीन, म्यांमार, अफगानिस्तान सहित एशिया महाद्वीप के अन्य देशों, साथ साथ में अफ्रीका के कुछ देशों, ऑस्ट्रेलिया में भी दिखाई दिया जा पाएगा। अब आपको यह भी बताते हैं आपको आपकी राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा और साथ ब साथ के अंदर आपको किन चीजों का ध्यान रखना है। वृष राशि वालों, Surya Grahan आपके आठवें भाव में पड़ेगा। सबसे ज्यादा प्रभावित होगा आपका आठवां भाव, आयु भाव और धन भाव, उसको सुख भाव भी कहते हैं। इसके कारण आपको कई तरह के आर्थिक संकटों का सामना भी करना पड़ेगा, दुर्घटनाओं का भी सामना करना पड़ेगा। आपकी राशि के लोग दुर्घटनाओं से भी सावधान रहें, स्पेशली गाड़ी चलाते वक्त आपको बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है। आर्थिक रूप से भी तंगी का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि ये भाव आठवें भाव में लग रहा है वृष राशि वालों, इसलिए आपका दूसरा भाव, चौथा, छठा, आठवां, दसवां और बारहवां भाव प्रभावित होने जा रहे हैं। क्या क्या होगा ये जान लीजिए। सबसे पहले आपकी आयु प्रभावित होगी, एक्सीडेंट्स के योग, दुर्घटनाओं के योग और सबसे ज्यादा हड्डियों में प्रॉब्लम आने की संभावना। वो जो लोग जिनको किसी भी तरीके से लिवर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, बहुत ज्यादा आपको सावधान रहना है। पेट के किनारों पर पेट के किनारों पर चोट लग सकती है या किसी भी तरीके की जॉन्डिस से या हेपेटाइटिस से परेशानी आने के संकेत हैं। खाने पीने में पूरी सावधानी बरतनी होगी। हालांकि हेल्दी सीजन है, सर्दी का सीजन है, बाहर के पानी से एटलीस्ट आपको बचना होगा, क्योंकि सबसे ज्यादा इस मौसम में अमीबायसिस इफेक्ट कर सकती है।
इसके अलावा आपका भाव नंबर दूसरा प्रभावित होने वाला डायरेक्ट रूप से, राहु वहां बैठा है। धन का क्षेत्र, कुटुंब का क्षेत्र और कलत्र का क्षेत्र और सुखों का क्षेत्र, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होगी। जो पैसा होगा बीमारी में खर्चा हो सकता है। परिवार में कोई ऐसा व्यक्ति बीमार हो सकता है, स्पेशली पिता, जो आपके लिए बड़े खर्चे का कारण हॉस्पिटलाइजेशन से बनता हुआ दिखाई दे रहा है। संचित धन पूंजी में सेंध लग सकती है। सुखों की भी बहुत ज्यादा कमी रहेगी घर में, कहीं ना कहीं यह चीज बहुत ज्यादा प्रभावित होने जा रही है। सुखों का क्षेत्र, कलत्र का क्षेत्र और धन संपदा जो जोड़ी हुई आपने, उसमें दिक्कत आएगी। असर आएगा आपके पारिवारिक क्षेत्र पर भी। गृह क्लेश की स्थिति बन सकती है। प्रॉपर्टी अगर आपने कोई खरीदने की सोच रखी है तो इस दौरान बिल्कुल इस डिसीजन को टालें। अगर कोई प्रॉपर्टी बेच भी रहे हैं तो आने वाले आगामी फरवरी के मध्य तक प्रॉपर्टी बेचने की सोचे भी ना, क्योंकि इस समय पर सबसे ज्यादा प्रभावित आपका चौथा भाव भी होने जा रहा है। माता की सेहत को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होने जा रही है। घर का माहौल बहुत ज्यादा प्रॉब्लमेटिक रहने जा रहा है। छठे भाव पर भी इफेक्ट आ रहे हैं। किसी भी तरीके से रोगों की चपेट में आ रहे हैं। मैंने आपको पहले भी इंडिकेशन दे दिया है, किसी न किसी प्रकार से यह संभावना बनती है कि आपके पेट और पेट से लोअर एब्डोमेन का जो रीजन है वो प्रभावित होगा। रोग, शत्रु, व्याधि, पीड़ा और कोर्ट केसेस इस समय पर सबसे ज्यादा तरीके से प्रभावित हो सकते हैं। दुश्मन हावी हो सकते हैं। वो लोग जो किसी भी तरीके के शत्रुता में इन्वॉल्व हैं उनको ध्यान रखना चाहिए। इस समय पर कुछ लोग ऐसे प्रयोग भी करते हैं जो ऊपरी तौर पर आपको हानि पहुंचा सकते हैं। मैं सीधे तौर पर ऐसा नहीं कह रहा, लेकिन मैं आपको एक इंडिकेशन और एक हिंट दे रहा हूं। इसका प्रभाव कहीं ना कहीं आपके फादर के हेल्थ पर और आपके करियर पर भी और आपके प्रोफेशन पर भी आ सकता है। कारण दसवां भाव भी अछूता नहीं है इससे। उसके पीछे सबसे बड़ी स्थिति यह है कि राहु की वक्र दृष्टि आपके दसवें भाव पर पांचवी पड़ रही है। इसलिए नौकरी बहुत सेफली करें, कानाफूसी से बचें। जो आपके संगी साथी काम करते हो उनसे भी बचने का प्रयास करें। बात करते हैं अब आपके आखिरी बारहवें भाव की। तो बीमारियों पर बहुत पैसा खर्च होगा, शैया सुख में कमी आ सकती है, भोग विलासिता में कमी आ सकती है। अब इस समय पर आपको क्या नहीं करना चाहिए? एक तो इस समय पर मंदिरों में मूर्तियों को ना छुएं, मंदिर वैसे भी बंद रहेंगे। अगर आपके घर में कोई मूर्ति प्रतिष्ठित है तो उसे बिल्कुल भी ना छुएं। पानी में सूतक लगने से पहले ही तुलसी पत्र डालकर रख दें। मोक्ष के बाद में पीतल के लोटे में जल और थोड़ा सा गंगा जल की बूंदें डाल करके और तुलसी पत्र डाल करके पूरे घर में छिड़काव करें। उसके बाद स्नान करें, फिर से गंगा जल वाला छींटा अपने आप को दें, पूरे घर में दें। उसके बाद धूप दीप करें। मंदिर को ढककर रखें, उस पर डायरेक्ट रोशनी ना पड़ने दें, क्योंकि इसका सूतक भी विद्यमान भारत में होना है। प्रेग्नेंट लेडीज अच्छी तरह से अपने आप को हाइड्रेट रखें, तरल पदार्थों का जितना से ज़्यादा यूज़ कर सकें स्पेशली, और अपनी सेहत का ध्यान रखें। किसी भी तरीके से अल्कोहलिक बेवरेज का, नॉन वेजिटेरियन सेगमेंट का बिल्कुल भी प्रयोग ना करें, ना ही किसी भी तरीके के इंटीमेट रिलेशनशिप में इन्वॉल्व हों, तो यह आपके लिए बेहतर रहेगा। अब आपके लिए एक विशेष उपाय जो ग्रहण से आपको थोड़ी सी मुक्ति दिलाएगा। देखिए, ग्रहण आपके आठवें भाव में लगने जा रहा है, सूर्य केतु के मिलन से लगने जा रहा है, तो आपको एक काम जरूर करना चाहिए कि आपको ग्रहण काल के दौरान आठ हल्दी की गांठें किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे फेंक देनी है, इससे आपका बचाव जरूर होगा। तो फ्रेंड्स, अगले एपिसोड में मुलाकात होगी आपसे, जहां हम आपको बताएंगे साल का आखिरी सूर्य ग्रहण क्या करेगा मिथुन राशि का हाल। तो अपने मित्र, अपने सखा, अपने फ्रेंड कमल नंदलाल को इजाजत दीजिए। नमस्कार।